नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, हम जुड़ चुके हैं यहाँ पर जेटेट परीक्षा 2023-24 की तैयारी को लेकर के। तो JHARKHAND शिक्षक पात्रता परीक्षा 2024 जो है बहुत जल्द आपको आने वाली है, यानी एक से दो महीनों में इसका भी विज्ञापन आपको निकल जाएगा। तो जो भी शिक्षक बंधु जेटेट परीक्षा पास करना चाहते हैं, जेटेट में अच्छे अंक लाना चाहते हैं, तो उनके लिए हम आपको यह बता देते हैं कि आप किसी भी बाजारू किताब से नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हाल के दिनों में आप देखेंगे बाजारू किताब से एक से दो प्रश्न भिड़ना बहुत ही मुश्किल हो जा रहा है, क्योंकि सभी एग्जाम, चाहे वो जेएसएससी कंडक्ट करे चाहे वह जैक कंडक्ट करे, वह जो है जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक के पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न पूछ रहा है और हूबहू जेसीईआरटी के किताब से ही सारे प्रश्न छप जा रहे हैं। तो आपको हम बता दें, यदि आप जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का दसवीं स्तर तक यानी माध्यमिक स्तर तक का प्रश्न आप बना लेते हैं तो यहाँ से सफलता आपकी हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित हो जाती है। तो हम यहाँ पर अपने चैनल पर हाथ से लिखा हुआ नोट्स लेकर के आते हैं, जो कि यहाँ पर जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से ही बनाते हैं और स्पेशल आपको जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का सारा नोट्स चैप्टर पीडीएफ यहाँ पर चैप्टर वाइज आपको मिलता है और डेली आपकी तैयारी भी करवाई जाती है। तो देखिए, अभी परीक्षा का जो है यहाँ पर घोषणा नहीं किया गया है। इसके लिए मैथ का सिलेबस जो है बहुत ही बड़ा होता है, जिसमें आपको सिक्स से टेन तक का आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो उसके लिए हमने यहाँ पर अभी तैयारी शुरू कर दी है, जिसमें मैथ की तैयारी अभी फिलहाल करवाई जा रही है। जैसे ही कुछ और इस पर नया विचार आता है तो और भी सब्जेक्ट की तैयारी इस पर बढ़ा दी जाएगी। तो अभी यदि आप मैथ की तैयारी करना चाह रहे हैं तो हमारे साथ जुड़ करके डेली सौ रुपये प्रति मंथ यहाँ पर पेड करके आप सारा जानकारी और सारा सलाह परामर्श हमारे व्हाट्सअप नंबर पर और इस मोबाइल नंबर पर ले सकते हैं और साथ ही साथ सारी तैयारी भी यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। क्योंकि अभी तो लोग बहुत से सारे चैनल पर आ रहे हैं, जहाँ तहाँ से सारी चीज़ें आपको बता देते हैं, जो कि आपका समय भी बर्बाद हो जाता है और आप वहाँ पर तैयारी करते हैं कुछ और आता है कुछ। तो अभी हाल फिलहाल जो आकलन परीक्षा हुई थी उसमें हमारे यहाँ से सारे नोट्स आपको बताते हैं, जो जेसीईआरटी का हमने पढ़ाया था उसमें से हाथ से लिखा हुआ हूबहू प्रश्न जो है आपका यहाँ पर पचास प्रश्न साठ प्रश्न लगभग भिड़े थे। सिर्फ मैथ का यहाँ पर जो था वो दसवीं स्तर का नहीं करवाया गया था, जिसके कारण मैथ का नहीं हुआ था। लेकिन अभी जो आप देखेंगे हाल फिलहाल के समय में तो सारा प्रश्न आपको जेसीईआरटी का आया था, दसवां का भी जेसीईआरटी का आया था। तो आप सभी से मेरा नम्र निवेदन होगा कि आप जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से ही सारी तैयारी करें। यदि आपके पास टेक्स्ट बुक है तो आप अवश्य पढ़ लें और नहीं है तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं। और यहाँ पर जेसीईआरटी की पूरी तैयारी आपको करवाई जा रही है और मैथ की तैयारी केवल अभी सौ रुपये प्रति महीना पर करवाई जा रही है, तो आप जरूर जुड़ेंगे। तो चलिए,
जितना भी देखिएगा JHARKHAND में एग्जाम हो रहे हैं, चाहे वो जेएसएससी ले रही है, जैक ले रही है, तो आप देखिएगा जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से पूरे चैप्टर से प्रश्न यहाँ पर उठाया जा रहा है। लेकिन फिर भी आप सभी क्या करते हैं, तो बाजारों किताब लेकर के यदि आप प्रैक्टिस सेट सब की बना रहे हैं तो उस सबसे देखिए बहुत कम ही भिड़ेगा, वहाँ से प्रश्न बहुत कम आएंगे। लेकिन आप टेक्स्ट बुक से प्रश्न उत्तर बना हुआ नोट्स जो पढ़ेंगे वहाँ से आपको सिक्सटी सेवेंटी परसेंट प्रश्न जो है जरूर आपके एग्जाम में भिड़ जाएंगे। तो यदि आपको लग रहा है कि यहाँ पर जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से पूरे नोट्स हम सिक्स टू टेन तक का कंप्लीट कर लें, जिससे कि हमारा रिजल्ट हो जाए किसी भी एग्जाम में, तो आप यहाँ जरूर जुड़िएगा इस चैनल पर। यहाँ पर आपको सारा सुविधा इस तरह से दिया गया है, हाथ से लिखा हुआ नोट्स जो है हम यहाँ बना करके आप लोग को प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ आपका क्लास भी यहाँ पर यूट्यूब पर चल रहा है, आप जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। देखिए एक प्रश्न आया हुआ था कि महासागर की संख्या कितनी है। प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, महासागर की संख्या कितनी है। तो इसको देखिए यहाँ पर इसका आंसर क्या लिखा गया है, पाँच है। लेकिन इसको हम हमेशा याद रखने के लिए कभी-कभी दे देता है कि इसमें कौन से महासागर का नाम है, उसमें कुछ रहेंगे महासागर के नाम नहीं रहेंगे, तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो जाता है। तो आप इसको देख लीजिएगा। तो इसमें हम आपको ट्रिकी माध्यम से भी सारा चीज़ बताएंगे, जिससे कि आप किसी भी तरह का प्रश्न आए तो आपसे छूट नहीं पाए। जीके के अंतर्गत हो या जीएस के अंतर्गत हो, तो सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आपका आ जाएगा, और नहीं तो पर्यावरण के भी अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, तो देखिए महासागर का नाम याद रखने का एक ट्रिक आपको हम बता देते हैं। यहाँ पर क्या है आपका, आंटी ने आकर कही प्रशांत और अटल हिंदुस्तानी है। ठीक है, क्या कही, आंटी आकर कही कि प्रशांत और अटल हिंदुस्तानी है। बहुत ही अच्छी बात है, प्रशांत जी का नाम भी आप जान रहे हैं और अटल जी का नाम भी जान रहे हैं, हिंदुस्तानी का भी नाम जान रहे हैं। तो यहाँ पर सिर्फ क्या है, आंटी बताती है किसी को कि प्रशांत और ये अटल जो उनके रूम में रहते हैं वो क्या चीज़ है, हिंदुस्तानी है। ठीक है, तो आंटी से देखिए हो जाएगा अंटार्कटिक महासागर। ठीक है, आंटी से क्या हो जाएगा, अंटार्कटिक महासागर, और आकर से हो जाएगा आर्कटिक महासागर। प्रशांत से देखिए हो जाएगा प्रशांत महासागर, अटल से हो जाएगा अटलांटिक महासागर, और हिंदुस्तान से हो जाएगा देखिए हिंद महासागर। ठीक है, तो महासागरों की संख्या कितनी हो गई, एक दो तीन चार और एक पाँच। अब आप इसमें से देगा कि इसमें कौन महासागर हैं, तो आप यहाँ से देखिए आंटी आकर कही प्रशांत और अटल हिंदुस्तानी है, तो इससे आप महासागर का नाम इसमें से जरूर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए आपको ट्रिकी भी है, सारा चीज़ आपको जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न होते हैं वो बन जाते हैं। तो इस ट्रिक को देखिए आप लोग दिमाग बिठा लीजिएगा। आंटी आकर कही, आंटी आकर कही प्रशांत और अटल हिंदुस्तानी है। आंटी से अंटार्कटिक महासागर, आकर से आर्कटिक महासागर, प्रशांत से प्रशांत महासागर और अटल से अटलांटिक महासागर और हिंदुस्तानी से हो जाएगा हिंद महासागर। ये हो गया। ठीक है, देखिए महासागर से जो प्रश्न पूछे गए हैं उसको हमने यहाँ पर विधिवत आपको नोट्स बना दिए हैं, आप सभी देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए प्रशांत महासागर से एक प्रश्न जो है आपको यहाँ पर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो प्रशांत महासागर के बारे में आप जान जाइए कि यह सबसे बड़ा महासागर है। पूछता है कि सबसे बड़ा महासागर कौन है, तो उसका रिजल्ट होगा प्रशांत महासागर। ठीक है, प्रशांत महासागर कितना भाग जल से घिरा हुआ है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। ठीक है, एक तिहाई भाग पर प्रशांत महासागर फैला हुआ है। ठीक है, अगला है यहाँ पर अगला पॉइंट्स जो आता है, जो आपके एग्जाम में है, बस वही हमने निकाला हुआ है यहाँ पे, जो भी जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का है, कहीं का नहीं है, और चैप्टर वाइज आपको यहाँ पर सारा चीज़ हम दे दे रहे हैं, ठीक है। तो पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त प्रशांत महासागर में स्थित है। ये प्रश्न अब तो झारखंड के होने वाले एग्जाम में 3 से 4 बार देखिए पूछा गया है कि पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त जो है वो किस महासागर में स्थित है, यही प्रश्न आया हुआ था, ठीक है। तो पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त जो है वो किस महासागर में स्थित है? प्रशांत महासागर में स्थित है। और ये भी प्रश्न आपको एक बार पूछा गया है कि, कि कौन सा महासागर जो है उसकी आकृति वृत्ताकार है, किस महासागर की आकृति जो है वृत्ताकार है, तो उसका राइट आंसर देखिए हो जाएगा प्रशांत महासागर, ठीक है। चलिए इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूछे गए थे वो एक बार हम लोग फिर से यहाँ पर देख लेते हैं, वो तो पढ़ाने से हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे बड़ा महासागर का नाम बताएं, अभी तक 3 बार पूछा गया है, उसका नाम है प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर पृथ्वी के कितने भाग पर फैला हुआ है, एक बार पूछा गया प्रश्न है, एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। अगला बार प्रश्न है मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है, यहाँ पर देखेंगे ये राइट आंसर हो जाएगा प्रशांत महासागर। और किस महासागर की आकृति वृत्ताकार है, प्रशांत महासागर। तो प्रशांत महासागर से देखिए इतना प्रश्न आपको निकल के आया हुआ है, आप सभी इस महासागर को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं अटलांटिक महासागर। अगला अटलांटिक महासागर है। अटलांटिक महासागर क्या है? यह विश्व का दूसरा महासागर है। दूसरा सबसे बड़ा महासागर पूछ देगा कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन है, तो अभी आपने देखा प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। अब विश्व का दूसरा कौन है, तो अटलांटिक महासागर है। और देखिए इस महासागर को अंध महासागर भी कहा जाता है। पूछा जाता है कि किस महासागर को अंध महासागर की उपाधि दिया गया है, तो वो आपका हो जाएगा, अ, अटलांटिक महासागर। और इसकी आकृति एस आकार की होती है, इसकी आकृति एस आकार की होती है। प्रशांत महासागर की आकृति वृत्ताकार थी, अटलांटिक महासागर की आकृति एस आकार की है। और यह सबसे व्यस्त महासागर है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न जो इससे अभी तक पूछा गया है कि सबसे व्यस्त महासागर कौन है, सबसे व्यस्त महासागर कौन है, दे देगा प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, चार को ऑप्शन दे देगा आपको। तो सबसे व्यस्त महासागर कौन हो गया यहाँ पर, तो सबसे व्यस्त महासागर आपका हो गया अटलांटिक महासागर हो गया, ठीक है। सबसे व्यस्त महासागर कौन हो गया, अटलांटिक महासागर है, यह सबसे व्यस्त महासागर है। चलिए इससे अभी तक के आप परीक्षा में आए हुए प्रश्न को देख लेते हैं एक बार। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर कौन है, एक बार पूछा गया है, अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर को अन्य किस नाम से जाना जाता है, अंध महासागर। किस महासागर की आकृति एस आकार की है, तो इसका आंसर हो जाएगा अटलांटिक महासागर। और सबसे लास्ट प्रश्न जो इस पे अभी तक का आया हुआ है, व्यापार की दृष्टि से सबसे बड़ा व्यस्त महासागर कौन सा है, इसका राइट आंसर है अटलांटिक महासागर। और यह एम प्रश्न है और जेसीईआरटी का पूरा टेक्स्ट बुक का नोट्स देखना आप लोग परीक्षा में जाने से पहले कभी भी नहीं भुलाइएगा। यदि आपको इसी तरह का हाथ का लिखा हुआ सारा नोट्स पढ़ लेना है, आप हमारे यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको आगे दिया गया है, उससे संपर्क करेंगे और लास्ट परीक्षा तक जाते जाते भी नोट्स जरूर देख लेंगे और सारा वीडियो एक बार देख लेंगे। यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा प्रश्न जो है कैरी करने वाला है, क्योंकि आपको यहाँ पर चैप्टर वाइज नोट्स मिल रहे हैं जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का। यदि आपने सिलेबस देखा है तो आप देख लीजिएगा, उसमें लिखा हुआ है कि जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक के पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्न पूछे जाएंगे, स्पष्ट किया हुआ है। हिंद महासागर, चलिए तीसरा देखते हैं हिंद महासागर। ये हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है। तो ये पूछा गया है कौन सा ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है, तो वह आपका हो जाएगा हिंद महासागर। इस महासागर की आकृति जो है वो त्रिभुज के आकार की है। हिंद महासागर की आकृति त्रिभुज के आकार की है। तो तीनों महासागर को आपने देख लिया। प्रशांत महासागर कैसा है? वृत्ताकार है। प्रशांत महासागर वृत्ताकार है, ठीक है। उसके बाद आप देख लीजिए अटलांटिक महासागर एस आकार का है और यहाँ पर हिंद महासागर जो है वो त्रिभुज के आकार का है। तीनों का आकार याद कर लीजिएगा, एक प्रश्न हो सके कि आपके एग्जाम में आ जाए। देखिए परीक्षा में आया हुआ प्रश्न क्या है, किस महासागर का नाम देश के नाम पर रखा गया है? राइट आंसर है हिंद महासागर और हिंदुस्तान के नाम पर रखा गया है। किस महासागर की आकृति त्रिभुज आकार है? तो वो आंसर हो जाएगा हिंद महासागर। त्रिभुज आकृति की आकृति किस महासागर की है? हिंद महासागर की है। यहाँ पर ये सभी प्रश्न जो है एक एक बार आपके एग्जाम में पूछ दिए गए हैं। आइए एक और नया महासागर देख लेते हैं, आर्कटिक महासागर, ठीक है। आर्कटिक महासागर यह उत्तरी ध्रुव के चारों तरफ फैला हुआ है और आर्कटिक महासागर को बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा आर्कटिक महासागर। चलिए इंपॉर्टेंट सारे प्रश्नों यहाँ पर देखते हैं। आर्कटिक महासागर का इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या हुआ है, कौन सा महासागर उत्तरी ध्रुव के चारों तरफ फैला हुआ है? एक बार पूछा गया है, वो है आपको आर्कटिक महासागर। आर्कटिक महासागर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो हो जाएगा आपको बेरिंग जल संधि, ठीक है। देखिए यदि आप यहाँ पर शिक्षक पात्रता परीक्षा में अपना परचम लहराना चाहते हैं तो चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो उसकी तैयारी आपको यहाँ पर जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक पर करवाई जा रही है, जिससे कि आप शिक्षक पात्रता परीक्षा में हंड्रेड परसेंट सफलता प्राप्त कर सकते हैं। चाहे वो जिस किसी भी सब्जेक्ट का हो, आप यहाँ ज्वाइन करें, चाहे आप एक से पाँच के शिक्षक हो, छः से आठ के शिक्षक हो, किसी भी सब्जेक्ट की आपका तैयारी में लग रहा है कि कमजोरी है तो आप बाजारों किताब से ना पढ़ करके हमारे चैनल से जुड़ें। यहाँ।